क्या इस देश के लोग मूर्खें क्या उनको समझ में नहीं आता कि 10 रुपए के इस तर्म पर 21 वीगा जमीन दान होती है क्या ये क्या अधितुनार जी को समझ में नहीं आ रहा है ये क्या यहां के अधिकारियों को बेइमान अधिकारियों को नहीं समझ में आ रहा है खाजप कि आपको वापस मिलनी चाहिए जिन लोगों ने भी महार्शी क्रस्ट से दलीतों की जमीन करोडों रुपए में खरी दी है इन दलीतों की वंचितों की पिछ्रों की जमीन वापस करों और उन बेहिमानों के घरों पर बुर्डों जद चलाओ तब हुं जानेंगे कि तुम जा दिया करीब आदमी एक वक्त भूखा रहके चंदा देता है राम मंदिल के निर्मार के लिए और ट्रस्ट के महासचियों के अंदर सारे सोला करोर रुपए फेरा फेरी कर देते कि कहीं ऐसा तो नहीं कि बाद में ये लोग ये कहना सुरू कर दे कि भाई गावाले तो सब ख खाते रहते हैं ये लोग जूते आरोग ठागाते हैं इसलिए आएए और देखिए मैं मीडिया के मित्रों सभी कहना चाहता हूं देखिये इनकी पीरा को देखिये इनके दर्ण को उपस्तित गाओं के हमारे किसान दाईयों माताओं और बेहनों भुजुर्गों मुझे जब पता चला कि माजा बराटा में समाज के वंचित लोगों की जमीन पिछडे वर्ग के लोगों की जमीन तलितों की जमीन आउने पौने दामों में दस अजार पांच अजार रुपए में नब्वे के दसक में ली गई और लिया गया अस्पताल बनाने के नाम पर जैसा भी महादेव जी ने बताया हमारी माताओं बहनों ने बताया गाओ के बोले भाले लोग इन लोगों ने अस्पताल बनाने के लिए अपनी जमीन ओने पौने दामों में दे दी इस्कूल और काले बनाने के नाम पर अपनी जमीनों ने पौने दामों में दे दी और जिस रोंगई को जमीन बेची उस रोंगई ने 21 भीगा जमीन 10 रुपए के स्टांप पर दाम कर दी क्या इस देश के लोग मूर्ख है क्या उनको समझ में नहीं आता कि 10 रुपए के स्टांप पर 21 भीगा जमीन दान होती है क्या जो रोंगई जमीन दान कर रहा है वो खुद प्रधान मंत्री आवास में रहता है उसके लिए अपने रहने का घर नहीं और वो 21 भीगा जमीन दान कर देता है ये क्या अधितनाज जी को समझ में नहीं आ रहा है ये क्या यहां के अधिकारियों को बेइमान अधिकारियों को नहीं समझ में आ रहा है भाजपा के विढ़ाय को नेताओं को समझ में नहीं आ रहा है इनको सब को समझ में आ रहा है लेकिन इनोंने आपके जमीन पर लूट किया है करोड़ों रुपए का मल कमाने का काम किया है आपकी जमीन आपको वापस मिलनी चाहिए तब तक आपकी लड़ाई लड़ी जाएगा आज आप देख रहे हमारी माताएं बहने यहां पर रो रही है इनकी जमीन इन से छीन ली गई और कौन से लोग जमीन की प्लाटिंग कर रहे हैं वह महरसी ट्रस्ट का तागत मुझे अर्विंद यादों ने उपलब्द कराया वह ट्रस्ट के वह देश में लिखा है राम चरित मानस के प्रचार प्रसार करेक्टाई संस्था बनिया है राम चरित मानस का प्रचार कर रहा है तो प्लाटिंग करके जमीन बेच रहे हैं और लिखा है कि संस्था बनी है रामाया का प्रचार के लिए राम चरित मानस के प्रचार के लिए आपदाओं में लोगों की सहायता करने के लिए और बताइए सरक की जमीन, ग्राम सभा की जमीन, प्रभुसरी राम की जमीन, सब की जमीन वो ट्रस्थ हरक के प्लाइटिंग करके बेच रहा है, इसलिए मैं आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ, आदित नाज जी ने भी तीन दिन पहले कहा, जो गरीबों की जमीन को हरपेंगे, उनके उपर बुर्डोजर चलवाया जाएगा, मैं कहना चाहता हूँ, आदित नाज जी, अगर आपके अंदर जड़ासी भी न्याय के जड़ासा भी आपके अंदर दिमाग और दिल में कड़ बचा हुआ है, तो आईए इस गाओं में, भारती जंता पार्टी के जिनने ताओ रहे, उनके निस्रिष्टेदारों ने, मेर ने, बिढायक ने, यहां के कमिस्नर रह चुके, डीम रह चुके, एस्दीम रह चुके, एडीम तमाम सियार और तमाम अधिकारी, जिन लोगों ने भी महारसी ट्रस्ट से दलितों की जमीन करोणों रुपए में खरीदी है, इन दलितों की वंचितों की पिछरों की जमीन वापस करो, और उन बेहिमानों के घरों पर बुल्डोजर चलाओ, तब हम जानेंगे कि तुम जाय की बात करते हैं, बरना ये मूर्ख बनाना बंद कीजिए, लोगों को बेकुप बनाना बंद कीजिए, हमने देखा इसी अयोज्जा के अंदर क्या-क्या घपले बाजी हो रही है, प्रभुसरी राम के मंदिर निर्मार के नाम पर एक ट्रस्ट बना, लोगों ने अपना पेट कार्ट के चंदा दिया, गरीब आजमी एक वक्त भुखा रहके चंदा देता है राम मंदिर के निर्मार के लिए, और ट्रस्ट के महा सचियू, पांच मिनट के अंदर साहे 16 करोण रुपए हेरा फैरी कर देते हैं, भाजपा नियताओं के साथ मिलके, यहां के मेया के साथ मिलके, दो करोण में जो जमीन सुल्टान अंसारी और रवी मुहन तिवारी ने पांच मिनित पहले खरी दी उसको पांच मिनित के बाद सारह 18 करोण में बेच दी इस प्रकार की बेईमानी चल रही है इस प्रकार का भरस्टाचार चल रहा है आज तो सिर्फ आफसे मुलाकात करने का उद्डेश से था आपसे मिलने के लिए मैं आया क्यूंकि मैंने सोचा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि बाद में ये लोग ये कहना सुमो कर दें कि बहई गाँवाले तो सब खुस है गाँवाले तो सब मगन है गाँवालों को तो कोई चिंदा नहीं खाली संजे सिंग आवाज उठाते रहते हैं ये लोग धूते आरोप लगाते हैं इसलिए आए और देखिए मैं मीडिया के मित्रों सभी कहना चाहता हूँ देखिए इनकी पीरा को देखिए इनके दर्द को देखे इनकी जमीनों को छीना गया है और हर्पा गया है और अर्बोरूपै करोरो रुपै कमाने का काम ये बेईमान भादपाई कर रहे हैं इनके अधिकारी कर रहे है इन लोगों के घरों पर बुल्डोजर चलना चाहिए और गरीबों को उनकी जमीन वापस मिलनी चाहिए ये मैं कहना चाहिए चला बुल्डोजर बाबाजी आपने कहा जो गरीब की जमीन हरपे का उस पर बुल्डोजर चलेगा हिम्मत है तो चला इन वे इमानों पर अपने विधायकों पर अपने मेर पर अपने अधिकारियों पर अभी भीव अपने पद पर बने हुए बड़े अफसोस की बात है आपने जाज के लिए एक नोटंकी कर दी उस नोटंकी से कुछ होने वाला नहीं है हमें मालूम है इस पूरे प्रकरल की जाज सुप्रिम कोर्ट की मानेटर्ड S.I.T. में होना चाहिए सुप्रिम कोर्ट की निगरानी में S.I.T. बनाके जाज टीम गठिद करके और थोड़ी बहुत जमीन नहीं मुझे जो अर्विंद यादों ने बताया लगबग पंदरह सो विगहा जमीन लेहा है प्रस्ट वाले गलत तो नहीं कहाते हैं लेकिन पूरा गाउं जो खरीदे है पूरा इलाका पंदरह सो विगहा जमीन के मामला है तो पूरा एक जाज कराए के जब तक एक एक जमीन जेके जेके हड़पे नहाए या जतना पैसा हम बेचें है उतना पूरा पैसा जब तक न मिल जाए तक लड़ाई और आंदोलन जारी रहे एकने लिए हम सब पूरी तरह से तोरसब के साथे नहीं किन्ता पर एक जमीन के लिए